हेग गाई, सेलकम तो माई चैनल घरेलो नुकसे यूट्यूब चैनल आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे आटा चावल दाल में यदि घुन लग जाता है तो उसके लिए घरेलो उपाए जी हाँ बरसाथ के दिनों में हमारे अनाज जो है या दाल है आटा है चावल है उनमें बहुत ही जल्दी घुन लग जाता है तो हमें बरसाथ से पहले ही करना क्या होगा जो भी हमने घर में चावल डाल अनाज घर में स्टोर करके रखा है उनमें घुन लगने का बड़टर रहता है बरसाथ में तो उससे पहले ही आपने उसमें यानि बरसात के आने से पहले ही आपने उसमें रख देने होंगे इन सभी बरतनों में आपने पांच-पांच लाल में चाप रख सकते हैं इससे भी बचाव हो जाता है घुन लगने से दूसरा आप उदीना की पत्तिया भी डाल सकती है वो कोई नुकसान दायक भी नहीं होती है यदि आप उसमें रख देते है तीसरा नीम की पत्तिया भी आप रख सकते है इससे भी गुन नहीं लगते है और छोथा उपाय है माचिस की डिद भी लेकर के थोड़ा उसको खुला करके आप किसी भी परतन में रख दीजिये जो भी आपने सामान स्टोर किया है उसमें आप एक एक दो दो माचिस रख देंगे तो इससे भी ब्रसात के दिनों में आपने जो अनाज स्टोर किये है उसमें गुन नहीं पड़ेंगे तो ऐसी ही जानकारी के लिए प्लिजिस चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट करें सेयर करें फेंक्स पर वाचिंग इस वीडियो